कभी कभी ऐसा होता है कि आपके तालाब में भी मछलियाँ दाना नहीं खा रही होगी। अगर आपका पंगास का पालन आपके तालाब में आप कर रखे हैं या फिर रूपचंदा का या फिर कोई भी कैटफिश या IMC का भी सही, और ख़ास करके ठंडी के दिनों के लिए अगर आप चिंतित हैं कि ज़्यादा ठंडी आ जाएगा तो आपके मछलियों में फंगल इन्फेक्शन आ जाएगा, बैक्टीरियल इन्फेक्शन आ जाएगा, तो अब आपको कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। हमारे राव साहब ये अपने तालाब में इसी से बचाव करने के लिए एक सिप्रो नाम की दवा का शायद प्रयोग करने जा रहे हैं। अभी आपके सामने में ये अपने तालाब में ही इनका लगभग 1 एकड़ वाली तालाब है और इस तालाब में इनकी भी पंगास मछलियाँ दाना कम उठा रही हैं। ऐसे इसमें ग्रास कार्प का भी इन्होंने पालन कर रखा है। ये हमारे राव साहब हैं और यही इनका तालाब है इस तरह का। और हम राव साहब से भी बात करेंगे कि आखिर इनके तालाब में हुआ क्या है, क्या सब परेशानी है और कौन सी ये दवा डाल रहे हैं, क्यों डाल रहे हैं। तो राव साहब आप बताइए क्या परेशानी है आपके तालाब में और आप क्या प्रयोग करने जा रहे हैं।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं इसमें रूपचंदा, पंगास और IMC भी पालन किया हुआ हूँ। कभी कभी ठंडी में ऐसा होता है कि मछलियाँ चारा खाना बंद कर देती हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले चारा डाला तो देखा चारा खाने में इनको कुछ पहले जैसे इंटरेस्ट नहीं ले रही हैं। तो मैं दवा तो एक्स्ट्रा मिला के रखता हूँ और अभी मैं सिप्रो मार रहा हूँ, क्योंकि इसमें जो है pH बढ़ने की संभावना है, अमोनिया बढ़ जाता है कभी कभी ठंडी में और बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, जिससे कि मछलियाँ चारा खाना पहले की अपेक्षा बंद कर देती हैं। तो इसमें हम देख रहे हैं, आपको दिखाएंगे, ये सिप्रो मिला रहे हैं। जैसे 1 एकड़ में 1 लीटर मिलाया जाता है, तो 1 एकड़ के करीब है हमारा। अभी हम थोड़ा थोड़ा करके आपको दिखा रहे हैं एग्जाम्पल की तरह। इसको आप देखिए, सिप्रो मिला करके आप जब भी आपकी मछलियाँ चारा खाना कम कर दे किसान भाइयों, तो आप सिप्रो मिक्स करके 1 एकड़ के हिसाब से अगर तालाब आपका हो, छोटा भी हो, तो उसमें आप इस दवा का क्वांटिटी कम कर सकते हैं। और अगर 1 एकड़ का है तो पूरा डब्बा जो है 1 लीटर का मिला लीजिए और इसको डालेंगे। फिर आप 1-2 दिन बाद देखेंगे फिर आपकी मछलियाँ जो है पहले की तरह बहुत चाव से चारा खाना शुरू कर देती हैं। और जब
और राव साहब ऐसा नहीं है कि सिर्फ चारा खाना ही शुरू कर देती हैं। ठंडी के दिन में अगर तालाब के मछली में फंगल इन्फेक्शन या फिर लाल चकत्ते वाली बीमारी या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन, किसी भी तरह का बीमारी लगने का सारा संभावना होता है, उसको यह सिप्रो मेडिसिन और
इसके साथ हम रेड रोप भी यूज करते हैं, जब लाल चकत्ता हो जाता है तो सिप्रो के साथ में उसको भी डालते हैं, बढ़िया रिस्पांस मिलता है।
मिलता है।
और किसी भी तरह का दवा के लिए दिए हुए स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर आप कांटेक्ट करिएगा, तो आपके नज़दीक के पोस्ट ऑफिस तक हम लोग भिजवाने का पूरा पूरा प्रयास करते हैं। और आपको पता होगा कि हमारा एक हाइपर ग्रोथ है, हाइपर ग्रोथ जो ग्रोथ बढ़ाने वाली है, इस तालाब में राव साहब हाइपर ग्रोथ का भी प्रयोग समय समय पर करते रहते हैं। महीने में 2 बार प्रयोग करते हैं ये। और हाइपर ग्रोथ में एक ऑफ़र अभी हम लोग अभी चला रहे हैं, 3 हाइपर ग्रोथ का पैक खरीदने पर आपको एक हाइपर ग्रोथ फ्री में दिया जा रहा है। 3 हाइपर ग्रोथ का कीमत, एक हाइपर ग्रोथ 1 kg pack का कीमत 1100 रुपया होता है। 3 लेने पे 11 तिहाई 3300 रुपया हुआ। उस 3300 रुपये में हम एक हाइपर ग्रोथ आपके लिए इस माह भर, मात्र इस नवंबर माह भर आपको फ्री में दे रहे हैं। यानी 3 का पेमेंट करिएगा और 4 हाइपर ग्रोथ आपके पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपके यहाँ तक भेजा जाएगा। चलिए राव साहब, आप थोड़ा सा इसको छिड़काव करके अपने प्यारे दर्शकों को, प्यारे किसान भाइयों को बताइए किस तरह से आप अपने तालाब में छिड़काव करते हैं।
थोड़ा कटोरी लाओ, कटोरी कटोरी वहीं से होगा, नहीं कटोरी वहाँ नहीं। ठीक है किसान भाइयों, हमारे चैनल यूट्यूब पे बने रहने के लिए आपको धन्यवाद। देखिए हम दवा को मिक्स कर रहे हैं, दो बाल्टी में लेकर के हम जो है इसको ऐसे मिक्स कर देंगे, किनारे किनारे छिड़काव करेंगे। कभी कभी हम तालाब के अंदर हल्के भी छिड़काव करते हैं ढूक कर के लिए। अभी पानी बहुत ठंडा है इसलिए हल्ला की संभावना नहीं है, किनारे किनारे छिड़क दे रहे हैं। आपके काम खराब हो गया।
आपको समय समय पर ठंडी के दिनों में खास करके तालाब में प्लैंकटन का प्रयोग करना चाहिए। अगर आपने अपने तालाब में सिल्वर कार्प या फिर बिग हेड या फिर कतला, जिसको आप भाकुर के नाम से जानते हैं, अनेकों जगह भाकुर बोला जाता है कतला मछली को, अगर इस तरह का मछली का पालन आप अपने तालाब में करते हैं तो आपको प्लैंकटन पाउडर का छिड़काव करना चाहिए। गाय का गोबर, भैंस का गोबर, ठंडी के दिनों में जैसा कि अब टेम्परेचर डाउन होने लगा है, धूप कम निकल रहा है, तो ऐसे में आप गोबर का प्रयोग करेंगे तो आपकी मछलियों में दिक्कत आने का संभावना बढ़ जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन लगने की चांस बढ़ने लगती है गाय का गोबर या फिर किसी भी जानवर का गोबर डालने से। तो आप डायरेक्ट कंपनी द्वारा निर्मित प्लैंकटन डालेंगे तो आपकी मछलियों का स्वाभाविक रूप से ग्रोथ आते रहेगा और किसी भी तरह का अमोनिया, पीएच या फंगल इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ये सब लगने की कोई भी समस्या नहीं रहेगा, चांस एकदम से ख़त्म हो जाएगा। और ये सिप्रो मेडिसिन जो आपको दिखाई दे रहा है, इसको आप मंगवाइए और जैसे राव साहब छिड़काव कर रहे हैं इस तरह से आप भी महीने में एक बार, और ज़्यादा दिन नहीं, आप ठंडी के दिनों में मात्र इसका 2-3 महीने दिसंबर, जनवरी, फरवरी, नवंबर में प्रयोग करिए, आपकी मछलियों में काफ़ी ग्रोथ आएगा, स्ट्रेस फ्री रहेंगी आपकी मछलियाँ।
छिड़काव कर रहे हैं।
तालाब में रहने वाली दाना बड़े चाव से उठाएंगी। तालाब में जो आप दाना डालेंगे यह बर्बाद नहीं होगा, मछलियों का ग्रोथ काफ़ी बेहतर ढंग से आते रहेगा।